हेलो दोस्तों, मेरा नाम रोहित और स्वागत है आप सभी को अपने यूट्यूब चैनल BC Centre में। तो जैसा कि आप सबको पता है कि वीबीयू यानी कि Vinoba Bhave university semester 5 DSE number 2, जिसका international organisation है और democracy in India, उसका dse 2 का पेपर का आज एग्जाम था, तो उसका हम बताने वाले आंसर की। और हम दोनों पेपर का बताएंगे, जिस स्टूडेंट का international organisation का पेपर हुआ था उसका भी आंसर की बताएंगे, ठीक है। आप लोग मैच कर लेना कितना सही हुआ। और जिस भी स्टूडेंट का dse 2 में international organisation है या तो फिर democracy in India है, हम दोनों पेपर सॉल्व करने वाले हैं इस वीडियो में। दोनों में आप लोग देख लेना कि आपका कितना सही हुआ और कमेंट में कमेंट करके बता देना कि आपका कितना सही हुआ। प्लस में मैंने जो क्वेश्चन बताया था, चाहे वो इंटरनेशनल लो, international organisation हो या democracy in India हो, वही दोनों पेपर में क्वेश्चन पूछा गया था जो मैंने बता रखा था। ये चीज़ भी आप लोग कमेंट करना कि क्या मेरा बताया हुआ क्वेश्चन आया था कि नहीं आया था। सारा का सारा क्वेश्चन मेरा ही बताया हुआ आया था, ठीक है। तो देखो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं 21-24 सेशन, ठीक है, जो आज ही के दिन में ये पेपर हुआ है political science dse 2 international organisation, ठीक है। इसका पहले आंसर की बताएंगे, फिर आपको international organisation के बाद democracy in India के बताएंगे, ठीक है। तो जो भी स्टूडेंट का पेपर था international organisation, वो अपना आंसर देखने के लिए तैयार हो जाएंगे, ठीक है। ये है international organisation का। देखो यहाँ पे जो आपका पहला क्वेश्चन है, जो भी पेपर भाई ने भेजा उसको बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है। पहला क्वेश्चन, इनमें से कौन सी एक विशेषता अंतर्राष्ट्रीय संगठन की नहीं है? तो इसका जो पहला का करेक्ट आंसर हो जाएगा वो दूसरा हो जाएगा, यानी कि शस्त्रीकरण को बढ़ावा देना, ठीक है। पहला का दूसरा यानी ए का दूसरा। उसके बाद बी में क्या अंतर्राष्ट्रीय संगठन शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? तो जो बी है इसका आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों तीसरा, डॉम्स लोरिमर, ठीक है, बी का हो जाएगा आपका तीसरा। उसके बाद सी में क्या है, वेस्टफालिया की संधि कब हुआ था? तो जो आपका सी है उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दूसरा, 1648 में, ठीक है। उसके बाद डी नंबर, डी नंबर में क्या आपका ऐसे वन इटरनल पीस किसकी रचना है? तो ये आपका जो डी है उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका, आ, चौथा, ठीक है, एमेनुअल कांट का, ठीक है, एमेनुअल कांट का, ठीक है, ठीक है। तो आपका जो आपका डी है उसका हो जाएगा चौथा, इमैनुअल कांट का। उसके बाद नेक्स्ट है ई, संयुक्त राष्ट्र घोषणा कब की गई? तो जो संयुक्त राष्ट्र संघ की घोषणा है वो कब किया गया था? तो ई का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा तीसरा, 1 जनवरी 1942 को। नेक्स्ट है संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया जाता है? तो जो आपका एफ है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पहला, यानी कि 24 अक्टूबर को, तो एफ का हो जाएगा पहला। उसके बाद नेक्स्ट है संयुक्त राष्ट्र संघ के सिद्धांत चार्टर के किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो इसका आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा दूसरा, अनुच्छेद 1, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट एच है संयुक्त राष्ट्र महासभा के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो जो आपका एच नंबर है इसका आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा चौथा, डेनिस फ्रांसिसी, ठीक है, Dennis Francis, sorry Dennis Francis, ठीक है। तो आपका आई नंबर का आपका, सॉरी आपका हो जाएगा जी का, ए, एच का चौथा, ठीक है, एच का चौथा। उसके बाद आई नंबर, आई में चलते हैं, यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है? यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है? यानी फ्रांस, यानी कि पेरिस में, ठीक है। तो आपका हो जाएगा तीसरा, आई का तीसरा। नेक्स्ट हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्या यहाँ पे when was SAARC established, यानी कि जो हमारा सार्क है इसका गठन कब हुआ था? तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा दूसरा, यानी कि 8 दिसंबर 1985 को, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लोगों का कितना सही हुआ ये आप लोग कमेंट करके जरूर बताना। अब चलते हैं एक एक, पाँच पाँच नंबर वाले, देखो क्या आया। महासचिव के बारे में दिया, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के बारे में दिया, यूनेस्को, सार्क सब हम बता रखे हैं, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में। फिर यहाँ पे आया अंतर्राष्ट्रीय संगठन से आया संयुक्त राष्ट्र, डब्ल्यू एच ओ का मतलब वही संयुक्त राष्ट्र संघ, ठीक है, उससे आया है, सॉरी डब्ल्यू एच ओ का मतलब ये विश्व स्वास्थ्य संगठन, ठीक है, विश्व स्वास्थ्य संगठन, ठीक है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। नेक्स्ट, वैश्विक शांति की स्थापना में संयुक्त राष्ट्र संघ की भूमिका ये भी बता रखे हैं। संयुक्त राष्ट्र महासचिव का कार्य भूमिका बता रखे हैं, सार्क की उपलब्धि बता रखे हैं, फिर आपका संयुक्त राष्ट्र संघ के उद्देश्य बता रखे हैं, यूनेस्को की भूमिका, ठीक है। तो ये था आप लोगों का पेपर। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट, जिनका democracy in India था। तो ये पेपर उन सारे स्टूडेंट के लिए जिनका पॉलिटिकल साइंस डीएससी 2 में ग्रुप बी में democracy in India था और जो आज पेपर दे करके आए हैं, ठीक है, अपना आंसर मैच कर लो, ठीक है। भारत में राष्ट्र यानी राज्य का प्रमुख कौन है? तो राष्ट्रपति, पहला का आपका हो जाएगा ए आंसर, ठीक है, यानी एक आपका पहला ही हो जाएगा राष्ट्रपति। बी का राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल निर्धारित है, तो बिल्कुल इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा तीसरा, यानी कि छः वर्ष के लिए, ठीक है। सारे इंटरनेट से जानकारी ली गई है, ठीक है। अगर कहीं आपको मिस्टेक लगे तो आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं। नेक्स्ट सी नंबर में संविधान की व्याख्या करने का अंतिम दायित्व तो किसके पास है? तो इसका सी ऑप्शन तीसरा हो जाएगा सर्वोच्च न्यायालय, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है डी नंबर में भारत में सबसे प्राचीन राजनीतिक दल कौन सा है? तो इसका डी का आपका हो जाएगा पहला, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रजातंत्र के प्रति जनता की शिकायत दर्शाता है, तो इसका ऑप्शन नंबर आपका पहला हो जाएगा जनता का जागरूक है, जनता का जागरूक है, ठीक है, पहला हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट है भारतीय प्रजातंत्र का सबसे आधारभूत परिणाम क्या है? तो एफ का आपका हो जाएगा, एफ का आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका तीसरा, नागरिकों की जवाबदेहिता, ठीक है। उसके नेक्स्ट है जी नंबर, संसदीय सरकार की विशेषता है, तो जो संसदीय सरकार की विशेषता है वो आपका जी का करेक्ट आंसर हो जाएगा पहला, यानी कि जनता का शासन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है किसने कहा था कि प्रजातंत्र मूर्खों का शासन है? तो इसको कहा था तीसरा, यानी कि अरस्तु ने कहे थे, ठीक है। कौन बोले थे? अरस्तु ही बोले थे, ठीक है। तो आपका हो जाएगा एच का ऑप्शन नंबर तीसरा अरस्तु। नेक्स्ट है भारत में मतदान करने का न्यूनतम आयु कितनी है? तो 18 वर्ष, ठीक है। नेक्स्ट हमारा भारत के संविधान के आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाओं को शामिल किया गया है? तो इसका आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा तीसरा, यानी कि 22। इस प्रकार से आपका खत्म हो गया। अब यहाँ पे पाँच पाँच नंबर का दिया गया, ठीक है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन, ये सब क्वेश्चन मेरा बताया हुआ ही क्वेश्चन आया हुआ है। आप लोग कमेंट करके जरूर बताना कितना एमसीक्यू क्वेश्चन सही हुआ और क्या मेरा बताया हुआ क्वेश्चन आया था या नहीं आया था। सारा जो मैंने आपको पांच इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लास्ट में बताया था कि ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट लग रहा है, वही सब का सब क्वेश्चन दे दिया है प्रीवियस ईयर से उठा करके। और मैं बार बार बोलता रहता हूँ कि प्रीवियस ईयर जरूर करना आप लोग, ठीक है। देखो इस प्रकार से आपका यहाँ से ख़त्म होता है दोस्तों, और ये हमारा semester 5 फाइनली जा कर के ख़त्म होता है। I hope कि आप सभी का एग्ज़ाम बहुत बढ़िया गया होगा, ठीक है। अब आप लोगों को टेंशन नहीं लेना, चाहे जितना भी सही हुआ होगा। अब आपको अपना जो भी आपने लक्ष्य जीवन में सोचा उस चीज़ों का तैयारी करो, फिर हम लोग रिजल्ट में मिलेंगे कि कब आपका रिजल्ट आएगा। इन्फॉर्मेशन हम आप सभी को देते रहेंगे, आपको हमसे जुड़े रहना है। फिर हम आपको इसी प्रकार से सेमेस्टर 6 में तैयारी कराएंगे। तब तक जय हिंद, जय भारत।